मैं गिहू का चिक बनाने जा रहे हूँ यह एक स्विट पिश है इसमें गुड और शक्कर डालके भी खाते है यह जो ठीक है जो मैं रशीपी बनाने जा रहे हूँ गेभू को तीन दीन पानी में भीवोकर उसको निठार कर अच्छे से द्भूब कर ताकि गेभू का जो तीन दीन दखा हुआ पानी था उसका स्मेल जा जाए पिर वो मिक्सर में पीस कर उसका फाइबर निकाला और फिर वो चन्य से छानके हुआ यह जो है वो चन्य से छाना हुए चिक है अब इसकी रिक्षी बनाने जानी यह जोगी ताटलास टीक है और पानी रेंखें मैं अभी उबला हुआ पानी इस भगोने में ताल रही हुआ है अब आप यह नमत है अच्छे से घोलने को यह यहुका चिक है यह भी उसमें नेट काम है यह भी उसमें नेट काम होता है यह भी उसमें नेट काम होता है अच्छे से हटे साके उसकी गुठी अला बने पिलाते रहिए बातन को इकटता है तूज को जोल से निकाज में थो लाता है यह चिक बहुत गाड़ा बन गया है इसको अच्छे से हाटने का है नीजे से बिलकुल चिपकने नहीं देना है इसका रंग भी काफी अच्छा बदल रहा है यलो इशारा है बरनल लो पे ही रखे ताकि आच सब्टे इसका बरनल रहा है यह अच्छे से हाट रहे हैं इसके गुठी ना पढ़िए यह देखिए गाड़ा चीक बनते जा रहा है यलो कलर चड़ रहा है इधी रेजिए यह देखिए है अच्छे से एक बर में हाट लेकियों और इसको समच को निकालके थोड़ी देर के लिए धीनी जास्ते भापाने तक चड़ा के रखे यह हूकर चीक बन जाया है अभी इसमें इसका टोरी में मैंने थोड़ा सा चीक यह है अभी में इसकी त्विट्डी बनाऊंगी यह दूर है मलाई वाला अच्छे से मिक्स करना है इसमें थोड़ा सा गुण शक्कर भी यूज कर सकते हैं अच्छे से मिलाना है अच्छे साथ सबी जगा से मिठा सा रहें अच्छे से आप के लिए गार्णिश के लिए काजू फिर टुक्ड़े हैं बदाम डाले हूए ये इलाइस के पाउडर है ये इलाइस के पाउडर है पाउडर अब इस खाने के लिए अभी स्टैार ये गेगू का चीट है ये एक त्विट देश है ये बिल्दी रेशी की है जिन्हों के आज़े की सिख बार बार ये खाउडर है ये एक है ये इलाइस झाले है ये इलाइस ये ज़िए के ये ये इलाइस झाल झाल